Hello everyone, welcome back to the Beyond Infinity Classes. आज हम Geography MCQ series का लेक्चर नंबर सिक्स लेकर आए हैं, जिसके अंदर हम physical and political divisions of India plus rivers and lakes of India के ऊपर कुछ MCQ सॉल्व कर रहे हैं। इसके पहले की जो फाइव वीडियोज़ हैं उनका link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जब आप सिंपली चैनल की playlist पर जाकर वहाँ से उसको एक्सेस कर सकते हो। क्वेश्चन पर जाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए and press the bell icon so that in future जो भी मैं वीडियोस अपलोड करूंगा उन सबकी नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, which of the following matches of the name of the boundary lines and the related countries are correct. इस क्वेश्चन के अंदर में क्या दिया गया है, हमें दी गई हैं कुछ बाउंड्री लाइंस और उसके साथ में कुछ कंट्रीज के नाम लिखे हुए हैं। हमें ये बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट को रीड करते हैं, that is McMahon line between India and China. तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, इंडिया और चाइना के बीच की बाउंड्री लाइन को हम मैकमोहन लाइन बोलते हैं। इसके अलावा मैं आपको थोड़ी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे दूं कि इंडिया और चाइना के बीच में जो ईस्टर्न बॉर्डर पड़ता है, that is Arunachal Pradesh वाला जो बॉर्डर पड़ता है, उसको हम मैकमोहन लाइन बोलते हैं। और ये मैकमोहन लाइन कब खींची गई इसके बारे में आपको पता होना चाहिए पहले शिमला कन्वेंशन के बारे में। शिमला कन्वेंशन हुई थी 1914 में, जो हुई थी ब्रिटिश इंडिया और तिब्बतन के बीच में। 1914 के टाइम पे इंडिया पे राज कर रहे थे ब्रिटिशर्स और तिब्बत एक ऑटोनोमस रीजन, that is एक इंडिपेंडेंट देश हुआ करता था उस टाइम पे। तो उस टाइम ब्रिटिश इंडिया और तिब्बतन्स के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ, जिसको हम क्या बोलते हैं, शिमला कन्वेंशन बोलते हैं। शिमला कन्वेंशन में एक बाउंड्री डिसाइड की गई, उसी बाउंड्री को क्या बोला जाता है, आज मैकमोहन लाइन बोला जाता है। लेकिन आज जो इंडिया है, इंडिया मैकमोहन लाइन को ही मानता है, लेकिन चाइना जो है वो मैकमोहन लाइन को नहीं मानता, क्योंकि अब चाइना पे किसका राज है, तिब्बत का राज है। 1950 के अराउंड, 50, 51 के अराउंड तिब्बत के ऊपर किसने कब्जा कर लिया, चाइना ने कब्जा कर लिया। अब चाइना जो है वो मैकमोहन लाइन को एक डिस्प्यूटेड लाइन बोलता है। उसका ये मानना है कि जिस टाइम पे 1914 में ब्रिटिश इंडिया और तिब्बतन्स के बीच में ये एक एग्रीमेंट हुआ था कि बाउंड्री डिसाइड हुई थी, उस टाइम पे चाइना का कोई भी रिप्रेजेंटेटिव उस कन्वेंशन में नहीं था, इसलिए हम इस मैकमोहन लाइन को वैलिड नहीं मानते। तो लेकिन आज जो इंडिया है, इंडिया मैकमोहन लाइन को एक वैलिड मानता है, हम उसी बाउंड्री को इंटरनेशनल बाउंड्री मानते हैं। ऑप्शन नंबर सेकंड है Radcliffe line between India and Pakistan. तो ये भी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इंडिया और पाकिस्तान के बीच की जो बाउंड्री लाइन है उसको हम रेडक्लिफ बोलते हैं। 1947 में जब पाकिस्तान को एक अलग देश बनाया गया, उस टाइम पे एक बाउंड्री को डिसाइड किया गया इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, उसी बाउंड्री लाइन को हम Radcliffe line बोलते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री पर जाने से पहले हम पहले ऑप्शन नंबर फोर को पढ़ लेते हैं। यहाँ पर दिया हुआ है Palk Strait between India and Sri Lanka, ये भी बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। इंडिया और श्रीलंका के बीच की जो स्ट्रेट है उसको हम पाक स्ट्रेट बोलते हैं।
इस हिसाब से हमारा जो ऑप्शन नंबर फर्स्ट था वो भी करेक्ट है, ऑप्शन नंबर सेकंड भी करेक्ट है और ऑप्शन नंबर फोर भी करेक्ट है। अब हम ऑप्शन नंबर थ्री को भी देख लेते हैं, जहां पर दिया हुआ है Durand line between India and Afghanistan. देखिए ये कब बनाई गई थी Durand line? ये बनाई गई थी 1893 में। 1893 के टाइम पे पाकिस्तान नाम का कोई देश नहीं था, उस टाइम पाकिस्तान इंडिया का ही एक पार्ट हुआ करता था। और इस हिसाब से जो एक Durand line थी वो इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में बनाई गई थी। यहाँ पर मैं आपको मैप के ऊपर दिखा देता हूँ, आप देख रहे होंगे जो ग्रीन कलर वाला जो पाकिस्तान का रीजन है ये इंडिया का ही पार्ट हुआ करता था, ये पूरा इंडिया था। और ये पर्पल कलर में जो आपको दिख रही है यहाँ पर एक बाउंड्री दिख रही है, जिसको मैं येलो बना देता हूँ यहाँ पर, ये बाउंड्री है, ये है Durand line. उस हिसाब से 1893 के टाइम पे जब Durand line बनाई गई थी तो अब किसके बीच में बनाई गई? तब बनाई गई थी ये इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में। लेकिन आज जब पाकिस्तान एक अलग देश बन गया है 1947 के बाद से, तो अब ये बाउंड्री किसके बीच की है? अब ये बाउंड्री है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की। It means Durand line जो है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की बाउंड्री है। तो यहाँ पर ऑप्शन में लिखा था कि इंडिया और अफगानिस्तान, इंडिया और अफगानिस्तान के बीच की बाउंड्री थी, लेकिन 1893 के टाइम पे, 1947 के पहले। लेकिन आज ये किसकी बाउंड्री है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच की जो लाइन है। इस हिसाब से हमारा जो ऑप्शन नंबर थ्री है वो गलत है। तो हमारे जो तीन ही ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होंगे, option number first, second and fourth. तो इसका जो राइट जाएगा आंसर, राइट आंसर जाएगा first, second and fourth, that is option number B. अब हम थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन और देख लेते हैं कि इंडिया किस किस कंट्री के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। तो इंडिया शेयर करता है अपनी बॉर्डर सेवन कंट्रीज़ के साथ में। वो सेवन कंट्रीज़ कौन कौन सी हैं? Afghanistan, Pakistan, China, Nepal, Bhutan, Myanmar and Bangladesh. तो इस तरह से ये सेवन कंट्रीज़ के साथ अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है। इसके अलावा इंडिया के दो नेबर कंट्रीज़ और हैं, लेकिन वो कैसी कंट्रीज हैं? आइलैंड नेबर्स हैं इंडिया के। एक है श्रीलंका और दूसरा है मालदीव्स। तो इस हिसाब से हमारे टोटल कितने नेबरिंग कंट्रीज होगी? टोटल होगी नाइन, जो सेवन है सेवन लैंड बॉर्डर शेयर करते हैं और जो दो कंट्रीज है वो हमारी आइलैंड नेबर्स हैं, जो हमारे सी के थ्रू हमारे बॉर्डर शेयर करते हैं। इसके अलावा इंडिया का जो टोटल लैंड बॉर्डर है वो कितना है? 15,106.7 किलोमीटर। और जो इंडिया का कोस्टल लाइन है वो है 7,516.6 किलोमीटर। तो अब देख लेते हैं कि इंडिया का जो लैंड बॉर्डर है which is 15,106.7 किलोमीटर। वो किस किस कंट्री के साथ कितना कितना शेयर करता है, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंडिया का जो है सबसे ज़्यादा बॉर्डर शेयर होता है वो है बांग्लादेश के साथ में, वो कितना है 496.7 किलोमीटर। सेकंड नंबर पे इंडिया सबसे ज़्यादा अगर जो बॉर्डर शेयर करता है वो है चाइना के साथ, विच इज़ 3488 किलोमीटर। Then third number पे चाइना के साथ, सॉरी पाकिस्तान के साथ 3323। इस तरह से आप देख रहे होंगे कि सबसे ज़्यादा तो बांग्लादेश के साथ, सेकंड नंबर पे चाइना, थर्ड नंबर पे पाकिस्तान, देन नेपाल के साथ म्यांमार, भूटान, अफगानिस्तान। और सबसे कम बॉर्डर किसके साथ शेयर कर रहा है वो है अफगानिस्तान, विच इज़ ओनली 106 किलोमीटर। अब देख लेते हैं कि जो डिफरेंट हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं वो इंडिया की किन स्टेट्स या यूटी के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करती हैं। तो अभी हमने देखा कि अफगानिस्तान टोटल इंडिया के साथ कितना बॉर्डर शेयर कर रहा है, 106 किलोमीटर, और वो सिर्फ एक ही यूटी के साथ शेयर करता है which is union territory of Ladakh. तो पहले लद्दाख जो था वो जे एंड के का पार्ट था, इसलिए तब हम लिखते थे कि जो अफगानिस्तान है वो जे एंड के के साथ बॉर्डर शेयर करता है। लेकिन अब जो हम बोलेंगे कि अफगानिस्तान लद्दाख के साथ अपनी बॉर्डर शेयर करता है। लद्दाख के भी कौन से, पीओके वाले रीजन, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाले रीजन से। सेकंड बांग्लादेश किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? सेकंड बांग्लादेश जो है वेस्ट बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। अब भूटान की बात करें तो भूटान वेस्ट बंगाल, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और असम के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करता है। इसके अलावा चाइना की बात करें, चाइना लद्दाख के साथ, हिमाचल प्रदेश के साथ, उत्तराखंड के साथ, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है। नेक्स्ट देख लेते हैं म्यांमार। म्यांमार किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? अरुणाचल प्रदेश के साथ, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर के साथ। Nepal, Bihar, Uttarakhand, UP that is Uttar Pradesh, Sikkim और वेस्ट बंगाल के साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है। अब पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के साथ कौन कौन सी? जे एंड के, लद्दाख, पंजाब, राजस्थान और गुजरात अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं। अब टोटल हमारी जो सेवन लैंड नेबर्स थे उनकी बात होगी। अब हम दूसरे जो दो नेबर हैं हमारे सी बॉर्डर पे जो शेयर करते हैं उनका देख लेते हैं। अगर हम श्रीलंका की बात करें तो श्रीलंका को इंडिया से सेपरेट कर रहा है गुल्फ ऑफ मन्नार। और मालदीव्स की बात करें तो मालदीव्स कहाँ पर है? इंडिया के साउथ वेस्ट पे लाई करता है, इंडियन ओशन के बिलो, सॉरी लक्षद्वीप के बिलो इंडियन ओशन में। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं, which is the highest peak in Andaman and Nicobar islands. Andaman और निकोबार आइलैंड्स जो हैं उनकी जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सैडल पीक। ये अपना नाम याद रखना है, Saddle Peak is the highest peak of Andaman and Nicobar islands. इसके अलावा यहाँ पर देख लीजिए कि सैडल पीक, जिसको हम सैडल हिल भी बोलते हैं, ये कहाँ पर है, लोकेटेड कहाँ पर है? नॉर्थ अंडमान आइलैंड में। अंडमान और निकोबार के भी कौन से आइलैंड पे? नॉर्थ अंडमान आइलैंड पे। इसका जो हाईएस्ट पॉइंट है, ये इसकी हाइट कितनी है? Seven thirty one metre, seven hundred थर्टी वन मीटर्स की टोटल हाइट है। और ये आपको एक और बात बता दूं कि जितने भी आर्किपेलागो हैं बे ऑफ द बंगाल में, बे ऑफ द बंगाल में जितने आर्किपेलागो का मतलब ग्रुप ऑफ आइलैंड्स हैं, उन सभी आइलैंड्स का जी हाईएस्ट पॉइंट सैडल हिल है, दैट इज सैडल पीक ही है, जिसकी हाइट है 731 मीटर। और इसको बिल्कुल सैडल हिल के अराउंड क्या है, Saddle Peak National Park. Question number third देख लेते हैं। Saint George Channel is located between which of the following islands. किन दो आइलैंड्स के बीच का जो चैनल है जिसको हम सेंट जॉर्ज चैनल बोलते हैं। ऑप्शंस को रीड करते हैं, North Andaman and Middle Andaman, option B is Little Nicobar and Great Nicobar, option number C is Car Nicobar and Little Nicobar and D is Middle Andaman and South Andaman. तो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो है Little Nicobar and Great Nicobar. Little Nicobar और ग्रेट निकोबार के बीच के बॉर्डर को हम सेंट जॉर्ज चैनल बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 को देख लेते हैं। Where is the Loktak lake situated. Loktak lake कहाँ पर सिचुएटेड है? ऑप्शंस को रीड कर लेते हैं, केरला, उत्तरांचल, मणिपुर, राजस्थान। इसका जो राइट आंसर जाएगा वो है मणिपुर। लोकतक लेक मणिपुर में सिचुएटेड है। इसके अलावा थोड़ी सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन और देख लेते हैं कि अगर हम नॉर्थ ईस्ट इंडिया की बात करें तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया की सबसे लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक जो है वो है Loktak lake, which is the largest fresh water lake in the north east India, वो है मणिपुर की लोकतक लेक। इसके अलावा वर्ल्ड में सिर्फ एक ही फ्लोटिंग नेशनल पार्क है which is Keibul Lamjao, Keibul Lamjao. तो ये भी लोकतक लेक के ऊपर है। तो ये आपने दो चीज़ें याद रखनी है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया की largest fresh water lake Loktak lake है। इसके अलावा इंडिया का, सॉरी वर्ल्ड का वो एक ही फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, वो है केबुल लैमजाओ, वो भी मणिपुर की लोकतक लेक के ऊपर सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, question number 5, which of the following river has the largest river basin in the India. India के अंदर सबसे लार्जेस्ट रिवर बेसिन कौन सी रिवर बनाती है? The Indus, the Ganga, the Brahmaputra, the Krishna. तो इसका जो राइट आंसर है वो द गंगा। गंगा सबसे बड़ा रिवर बेसिन बनाती है इंडिया के अंदर। क्वेश्चन नंबर 6 को देख लेते हैं। The Chilka lake is located in. Chilka lake कहाँ पर लोकेटेड है? तो इसका जो ऑप्शन हैं, option number first West Bengal, B Odisha, C Kerala and option number D is Tamil Nadu. तो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो है चिल्का लेक कहाँ पर सिचुएटेड है, वो है ओडिशा के अंदर। इसके अलावा चिल्का लेक के बारे में और थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देख लीजिए कि चिल्का जो है ये एशिया की लार्जेस्ट और वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट ब्रैकिश लैगून है। तो आपको ये पहले समझना होगा कि ब्रैकिश का मतलब तो हो गया साल्टी वाटर वाली लेक, ऐसी लेक जिसका पानी खारा होगा उसको हम ब्रैकिश बोलेंगे। अब लैगून का मतलब क्या होगा यहाँ पर वो समझ लेते हैं। लैगून क्या होते हैं? Lagoons are defined as a shallow body of water separated from the ocean or from large body of water via reef or other barrier. तो क्या मतलब है इसका कि एक बड़े वाटर बॉडी से जब एक वाटर बॉडी सेपरेट हो जाती है, एक अलग से हो जाती है, समझ लीजिए कि यहाँ पर कोई ओशन है, ये मेन ओशन था और यहाँ पर क्या है, इस साइड पूरी की पूरी लैंड है, ये लैंड एरिया पूरा। तो इस लैंड एरिया में क्या हुआ कि जब सी वेव्स आती हैं तो अपने साथ पानी लेकर आएंगी और बहुत सारे सैंड लेकर आएंगी, दैट सेडिमेंट्स लेकर आएंगी। तो क्या हो जाता है कि यहाँ पर क्या हो जाएंगे, वो सेडिमेंट्स इस तरह से यहाँ पर जम जाएंगे। जो अपने साथ सेडिमेंट्स लेकर आ रही हैं वो कुछ इस तरह से डिपॉजिट हो जाएंगे और इस तरह से क्या बन जाएगी, यहाँ पर एक लेक के जैसा यहाँ पर एक गड्ढा सा बन जाएगा। और वापस से जब पानी आएगा और पानी इसके अंदर क्या हो जाएगा, इस तरह से बढ़ता जाएगा। तो इस तरह की लेक्स जो बनती हैं ये कहाँ पर बनती हैं, कोस्टल रीजन पर बनती हैं। जो तटीय जो इलाके होते हैं जो बिल्कुल समुद्र के साथ लगते हैं उन एरियाज़ में होते हैं इस तरह के lagoons. तो lagoons जो होते हैं, जैसे मैं आपको एक इमेज के थ्रू बता देता हूँ, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि इसके अराउंड क्या है, ये एक सेडिमेंट्स जम गए हैं और यहाँ पर एक पानी इसके अंदर भरने गया है। तो ये क्या बन गई है, एक लेक बन गई है। इस तरह की लेक्स को हम बोलते हैं lagoons बोलते हैं। यहाँ पर इसके अलावा एक और इमेज देख लीजिए, यहाँ पर ये मेन सी है, उस मेन सी के थ्रू इसके अराउंड आपने देखा कि यहाँ पर क्या है, लैंड पे एक तरह से सेडिमेंट्स डिपॉजिट हो गए हैं। सेडिमेंट्स डिपॉजिट होने के बाद यहाँ पर एक पानी भरने गया है और ये पानी बिल्कुल समुद्र का ही पानी है, इसलिए ये ब्रैकिश होगा। और इस तरह की लेक को हम क्या बोलते हैं, लेगून बोलते हैं, दैट इज़ ब्रैकिश लेगून बोलेंगे। और ये हमेशा ही कोस्टल एरियाज पे बनती हैं। तो चिल्का जो है एशिया की लार्जेस्ट और वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट ब्रैकिश लैगून है, खारे पानी की लैगून, दैट इज़ एक लेक जो कोस्टल रीजन पर बनती है सेडिमेंट्स के जमा होने की वजह से। तो इंडिया के किस कोस्टल एरिया पे लाई है, इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पे। इंडिया के दो कोस्ट हैं, eastern coast and western coast. India के ईस्टर्न कोस्ट पे ये लाई करती है in the state of Odisha. और ये किस बड़ी वाटर बॉडी से अलग हुई है, बे ऑफ बंगाल से। और किसने अलग किया है इसको, स्मॉल स्ट्रिप ऑफ सैंड ने। इसके अलावा आप और थोड़ा सा देख लीजिए कि उड़ीसा के किन किन डिस्ट्रिक्ट में ये लाई करती है। उड़ीसा के पुरी, खुर्दा और गंजम डिस्ट्रिक्ट, ये तीन डिस्ट्रिक्ट में लाई करती है ये। तो चिल्का लेक आपने देखा कि ये इंडिया की इवन एशिया की सबसे लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लैगून है। अब यहाँ पर हम पुलिकट लैगून की बात करते हैं। पुलिकट जो है, पुलिकट इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट ब्रैकिश लैगून है। सेकंड लार्जेस्ट, फर्स्ट कौन सी है, चिल्का। सेकंड लार्जेस्ट कौन सी है, पुलिकट लैगून। और ये कहाँ पर लाई करती है, लाई करती है कोरोमंडल रीजन पर। ये किसी एक स्टेट में लाई नहीं करती, जैसे वो उड़ीसा में लाई कर रही थी चिल्का, ये कहाँ पर लाई करती है, ये बिल्कुल बॉर्डर पर लाई करती है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बॉर्डर पर। और जिसको हम क्या बोलते हैं, कोरोमंडल रीजन बोलते हैं। उस कोस्टल एरिया को हम कोरोमंडल रीजन बोलते हैं। अबाउट 96% जो है पुलिकट लेक वो आंध्र प्रदेश में है और ओनली 3% कहाँ पर है, तमिलनाडु में है।
Now question number 7, Kolleru lake is situated in, Kolleru lake is situated in, इसका ऑप्शंस को रीड करते हैं, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु एंड वेस्ट बंगाल। तो कोलेरू लेक जो है ये कहाँ पर लाई करती है? ये लाई करती है आंध्र प्रदेश के अंदर। तो ये भी मैं आपको बता दूं कि ये भी क्या है, एक लैगून ही है। तो ये अभी तक हमने तीन lagoons के बारे में पढ़ा और lagoons कैसे बनती हैं ये भी देख लिया। तो कोलेरू लेक जो है ये आंध्र प्रदेश में है, which is also a brackish lagoon. Question number 8 को देख लेते हैं, which among of the following is the smallest district of India. India के सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट कौन सी? ऑप्शंस को रीड कर लेते हैं, अल्पजुहा, श्रीकाकुलम, माहे और तिराप। तो इसका जो राइट आंसर है वह है माहे। तो माहे आप सभी को पता होगा कि क्या है स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट। अभी मैंने आपको बताया स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है इंडिया की, और जियोग्राफिकली ये कहाँ पर लोकेटेड है? जियोग्राफिकली ये केरला में है, लेकिन ये किसका हिस्सा है? पौंडीचेरी का। अगर हम इसके पॉलिटिकली बात करें तो जियोग्राफिकली तो केरला में लाई करती है, लेकिन ये यूटी ऑफ पौंडीचेरी की एक डिस्ट्रिक्ट है, एडमिनिस्ट्रेटिव पौंडीचेरी का वहाँ पर चलता है। Question number 9, which of the following river originates as well as ends in the territory of India. तो इनमें से कौन सी रिवर जो है ओरिजिनेट भी इंडिया से ही कर रही है और एंड भी इंडिया की टेरिटरी में ही हो जाती है। तो ऑप्शंस को रीड कर लेते हैं। ब्रह्मपुत्रा रिवर, ब्रह्मपुत्रा रिवर के बारे में आप सभी को पता होगा कि ये ओरिजिनेट करती है तिब्बत से, देन फ्लो करती हुई आएगी इंडिया में, इंडिया से फ्लो करती हुई कहाँ पर चली जाएगी? बांग्लादेश में फ्लो करेगी। इस तरह से आपने देखा कि जो ब्रह्मपुत्रा रिवर है वो तीन कंट्रीज में से फ्लो कर रही है। अगर हम बात करें इंडस रिवर की, तो इंडस रिवर कहाँ से ओरिजिनेट करती है? इंडस रिवर भी ओरिजिनेट करती है तिब्बत से ही। तो इंडस रिवर भी ओरिजिनेट तिब्बत से कर रही है, तिब्बत के बाद जी इंटर करेगी इंडिया में थ्रू लद्दाख, उसके बाद फ्लो करती हुई कहाँ पर चली जाएगी? उसके बाद फ्लो करेगी पाकिस्तान में। तो इस तरह से आपने देखा कि ये भी तीन कंट्रीज में से फ्लो कर रही है। अब बात करते हैं कोसी रिवर की। कोसी रिवर भी तिब्बत से ही ओरिजिनेट होती है। तिब्बत से ओरिजिनेट होने के बाद ये फ्लो करती है नेपाल में, नेपाल के बाद फ्लो करती हुई इंडिया में एंटर करेगी ये। और जब ये इंडिया में एंटर करती है तो यहाँ पर उसके बाद ये अपना पानी किसको दे देती है? गंगा रिवर को दे देती है। इट मीन्स जो कोसी है वो गंगा की ट्राइब्यूटरी हुई। तो Kosi river is a tributary of Ganga. और ये कितनी कंट्रीज में से फ्लो करी? तीन कंट्रीज में से ये भी फ्लो की। तो अब बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, विच इज़ चंबल रिवर। तो अगर हम चंबल रिवर की बात करें तो चंबल रिवर जो है ये इंडिया से ही ओरिजिनेट होती है और इंडिया में ही ख़त्म हो जाती है। तो चंबल रिवर के बारे में थोड़ी सी और इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। चंबल रिवर क्या है, किसकी ट्राइब्यूटरी है? ये यमुना रिवर की ट्राइब्यूटरी है। और आपको पता है कि चंबल रिवर ये यमुना की ट्राइब्यूटरी है। इट मीन्स चंबल का पानी यमुना रिवर में जा रहा है और यमुना अपना पानी किसको देती है? यमुना अपना पानी देती है गंगा रिवर को। तो क्योंकि यमुना जो है वो गंगा की ट्राइब्यूटरी है, तो इस तरह से आप ये बोल सकते हो कि जो चंबल रिवर है वो भी ग्रेटर गंगा ड्रेनेज सिस्टम का ही एक किस्म का पार्ट है।
तो चंबल यमुना को पानी देती है और यमुना अपना पानी किसको दे रही है? गंगा को दे रही है। Now last question, question number 10, Indira Sagar dam located in Madhya Pradesh is built on which of the following river? Indira Sagar dam जो है मध्य प्रदेश का, वो किस रिवर के ऊपर बना हुआ है? ऑप्शंस को रीड करते हैं, यमुना, चंबल, नर्मदा एंड कृष्णा। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर जाएगा वो है नर्मदा रिवर। नर्मदा रिवर मध्य प्रदेश के अंदर जब फ्लो करती है तो वहाँ पर एक डैम बना हुआ है, इंदिरा सागर डैम। तो इस लेक्चर को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। आई होप आप सभी को क्वेश्चंस की अच्छे से समझ आई होगी। Now thank you and have a nice day.